योग साधना के आठ अंग अब हम प्रतेक के बारे में जानेंगे योग का जो प्रतम अंग यम है उसके पांच विभाग हैं पहला अहिंसा, दूसरा सत्य, तीसरा अस्ते, चौथा ब्रह्मचर और पांचवा अपरिग्र यम के पांच विभागों की परिभास हैं पहला अहिंसा शरीर, वानी तथा मन से सब काल में समस्त प्राणियों के साथ वैर भाव छोड़कर प्रेम पूर्वक विभार करना अहिंसा कहलाती है दूसरा सत्य जैसा देखा हुआ, सुना हुआ, पढ़ा हुआ, अनुमान किया हुआ ज्यान मन में है वैसा ही वानी से बोलना और सरीर से आचरण में लाना सत्य कहलाता है किसी वस्तू के स्वामी की आग्या के बिना उस वस्तू को न तो सरीर से लेना न लेने के लिए किसी को वानी से कहना और नहीं मन में लेने की इच्छा करना अस्ते ही कहलाता है मन तथा इंद्रियों पर सैयम करके वीर्य आदी सारिरिक सक्तियों की रक्षा करना, वेदादी सत्य सास्त्रों को पढ़ना तथा ईश्वर की उपासना करना ब्रह्मचर्य कहलाता है हानिकारक एवं अनावश्यक वस्तुओं का तथा हानिकारक एवं अनावश्यक विचारों का संग्रह ना करना अपरिग्रह कहलाता है योग का जो द्वितिय अंग नियम है उसके भी पांच विभाग है पहला सौच, दूसरा संतोस, तीसरा तप, चौथा, स्वाध्याय और पांचवा इश्वर प्रणिधान नियम के पांच विभागों की परिभासाएं पहला सौच यानि सुद्धी सुद्धी दो प्रकार की है, पहली बाहे सुद्धी और दूसरी आंतरिक सुद्धी शरीर, वस्त्र, पात्र, स्थान, खान-पान तथा धनो पारजन को पवित्र रखना बाहे सुद्धी है तिथा विद्या, सत्संग, स्वाध्याय, सत्य भासन वा धर्माचरण से मन बुद्धी आदी अंतह करण को पवित्र करना आंतरिक सुध्धी कहलाती है दूसरा संतोस अपनी पास विद्यमान ग्यान, बल, तथा साधनों से पूर्ण पुरुसार्थ करने के पश्षात, जितना भी आनंद विद्या, बल, धनादी फल रूप में प्राप्त हो, उतनी से ही संतुष्ट रहना, उससे अधिक की इच्छा ना करना संतोस कहलाता है तीसरा तप, धर्माचरण रूप उत्तम कर्तव्य कर्मों को करते हुए भूक, प्यास, सर्दी गर्मी, हानी लाव, मान अपमान आदी द्वंदों को प्रसन्यता पूर्वक, सहन करना तप कहलाता है मोक्ष की प्राप्ति कराने वाले वेदादी सत्य सास्त्रों को पढ़ना, ओम आदी पवित्र मंत्रों का जब करना, तथा आत्म चिंतन करना स्वा अध्याय कहलाता है पाँचवा इस्वर प्रणिधान सरीर, बुद्धी, बल, विद्या, धनादी, समस्त साधनों को इस्वर प्रदत मान कर उनका प्रियोग, मन, वानी, तथा सरीर से इस्वर की प्राप्ति के लिए ही करना लौके कुद्देश, धन, मान या साधी की प्राप्ती के लिए ना करना इश्वर प्रणिधान कहलाता है इश्वर मुझे देख, सुन, जान रहा है या भावना भी मन में बनाये रखना इश्वर प्रणिधान है अब योग के सेश छे अंगों की परिभासा बताई जाती है इश्वर के ध्यान के लिए जिस इस्थिती में सुख पूर्वक इस्थिर होकर बैठा जाए उस इस्थिती का नाम आसन है जैसे पदमाशन, सिध्धाशन, सुखाशन आदी किसी आसन पर इस्थिर्था पूर्वक बैठने के पश्षाथ, मन की चंचलता को रोकने के लिए स्वास प्रस्वास की गती को रोकने, स्वरूप जो क्रिया की जाती है, उस क्रिया का नाम प्रणायाम है मन के रुक जाने पर नेत्रादी इंद्रियों का अपने अपने रोपादी विस्यों के साथ सम्मंध नहीं रहता अर्थात इंद्रियां सांत होकर अपना कारे बंद कर देती है, इस इस्थिती का नाम प्रत्याहार है इस्वर का ध्यान करने के लिए आँख बंद करके मन को मस्तक, भ्रुमध्य, नासिका, कंठ, हृदय नाभी आदी, किसी एक स्थान पर इस्थिर करने या रोकने का नाम ध्याहारना है साथवा ध्यान सब्द प्रमान तथा अनुमान प्रमान के माध्यम से इस्वर के गुण कर्म स्वभाव का निरंतर चिंतन करते रहने पर जब इस्वर का प्रत्यक्ष होता है अर्थात इस्वर के आनंद में साधक निमग्न हो जाता है, तब उस अवस्था को समाधी कहते है योग के आठ अंगों का फल अब क्रमस यम नियम आदी योग के आठ अंगों का फल क्या होता है? यह सुनते हैं सरुप्रथम यमों का फल सुनते हैं पहला अहिंसा अहिंसा धर्म का पालन करने वाले व्यक्ति के मन से समस्त प्राणियों के प्रती वैरभाव छूट जाता है तथा उस अहिंसक की सत्सग इवं उपदीशा नुसार आचरण करने से अन्य व्यक्तियों का भी अपनी अपनी योगिता नुसार वैरभाव छूट जाता है दूसरा सत्य जब मनुष्य निश्य करके मन वानी तथा सरीर से सत्य को ही मानता बोलता तथा करता है तो वो जिन जिन उत्तम कारियों को करना चाहता है वे सब सफल होते हैं तीसरा अस्ते मन वानी तथा सरीर से चोरी छोड़ देने वाला वैक्ति अन्य वैक्तियों का विश्वास पात्र और स्रधे बन जाता है ऐसे वैक्ति को अध्यात्मिक एवं भौतिक उत्तम गुणों वह उत्तम पदार्थों की प्राप्ति होती है मन वचन तथा सरीर से सैयम करके ब्रम्हचरे का पालन करने वाले वैक्ति को सारिरिक तथा बौधिक बल की प्राप्ति होती है पांचवा अपरिक्र और परिक्र धर्म का पालन करने वाले वैक्ति में आत्मा के स्वरूप को जानने के इच्छा उत्पन्य होती है अर्थाद मैं कौन हूँ, कहां से आया हूँ, कहां जाओंगा, मुझे क्या करना चाहिए मेरा क्या सामर्थ है इत्यादी प्रश्न, उसके मन में उत्पन्न होते है अब नियमों का फल सुनते है पहला, सौच यानि सुद्धी बार बार सुद्धी करने पर भी जब साधक व्यक्ति को अपना सरीर गंदा ही प्रतीत होता है तो उसकी अपने सरीर के प्रती आसकती नहीं रहती और वह दूसरे व्यक्ति के सरीर के साथ अपने सरीर का संपर्क नहीं रखता आंतरिक सुध्धी से साधन के सुध्धी बढ़ती है, मन एकाग्र तथा प्रसन्य रहता है, इंद्रियों पर नियंतरन होता है, तथा वा आत्मा पर मात्मा को जानने का सामर्थ भी प्राप्त कर लेता है दूसरा संतोस संतोस को धारन करने पर व्यक्ति की विशय भोगों को भोगने के इच्छा नस्ट हो जाती है, और उसको सान्ती रूपी विशेश सुख के अनुभूती होती है तीसरा तप तपश्या का नुष्ठान करने वाले व्यक्ति का सरीर, मन, तथा इंद्रिया, बल्वान, तथा दिन होती है तथा वे उस तपस्वी के अधिकार में आ जाती है चौथा स्वाध्याय स्वाध्याय करने वाले व्यक्ति की अध्यात्मिक पत पर चलने की स्रधा रूची बढ़ती है तथवा ईश्वर के गुण, कर्म, स्वभावों को अच्छी प्रकार जान कर उसके साथ सम्मंध भी जोड लेता है पांचवा ईश्वर प्रणिधान ईश्वर को अपने अंदर बाहर उपस्थित मान कर तथा ईश्वर मेरे को देख, सुन, जान रही है ऐसा समझने वाले व्यक्ति की समाधी सीग्र ही लग जाती है अब योग के सेश छे अंगों का फल सुनते हैं तीसरा आसन आसन का अच्छा अभ्यास हो जाने पर योगा भ्यासी को उपासना काल में तथा विवहार काल में सरदी गर्मी, भूख प्यास आदी, द्वंद, कम सताते हैं तथा योगा भ्यास की आगे के क्रियाओं को करने में सरलता होती है चौथा प्रणायाम प्रणायाम करने वाले व्यक्ति का अज्ञान निरंतर नश्ट होता जाता है तथा ज्ञान के विर्धी होती है स्मृती सक्ति तथा मन की एकागृता में अश्यरजनक विर्धी होती है वह रोग रहीत होकर उत्तम स्वास्ति को प्राप्त होता है पांचवा प्रत्याहार प्रत्याहार की सिद्धी होने से योगा भ्यासी का इंद्रियों पर अच्छा नियंत्रन हो जाता है अर्थात वह अपने मन को जहां और जिस विशे में लगाना चाहता है लगा लेता है तता जिस विशे से मन को हटाना चाहता है, हटा लेता है चट्था धारणा मन को एक ही स्थान पर इस्थिर करने के अभ्यास से इश्वर विश्यक गुण कर्म स्वभावों का चिंतन करने से ध्यान में दिढ़ता आती है अर्थात ईश्वर विश्यक ध्यान सीग्र नहीं तूटता यदि तूट भी जाए तो दोबारा सरलता पूर्वक किया जा सकता है सात्वा ध्यान ध्यान का निरंतर अभ्यास करते रहने से समाधी की प्राप्ति होती है तथा उपासक विवहार सम्मंधी समस्त कारियों को दिर्था पूर्वक सरलता से समपन कर लेता है आठवा समाधी समाधी का फल है ईश्वर का साक्षात कार होना समाधी अवस्था में साधक, समस्त भय, चिंता, बंधन आधी दुखों से छूट कर ईश्वर के आनंद की अनुभूती करता है तथा ईश्वर से समाधी काल में ज्यान, बल, उत्सा, निर्भैता, स्वतंतरता आधी की प्राप्ति करता है इसी प्रकार बारंबार समाधी लगा कर अपने मन पर जन्म जन्मांतर के राग द्वेस आधी अविद्या के संसकारों को दक्द बीज भाव अवस्था में पहुँचा कर नस्ट करकी मुक्ति पद को प्राप्त कर लेता है प्राप्त कर लेता है